हेलो फ्रेंड्स, मैं रमेश सर आपके अपने YouTube channel the study for ambition में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अलंकार का पोर्शन चल रहा हुआ आपका सामान्य हिंदी के अंतर्गत, और इसमें दो वीडियो दे चुका हूं और तीसरा वीडियो आज जा रहा है। और ये जो है इस अलंकार में दो महत्वपूर्ण और उसके अन्य पार्ट हैं, इसे जो है मैं आपको दे रहा हूं और इस वीडियो को देखिए, ये आपके लिए बहुत उपयोगी होगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि ये अलंकार वो कौन-कौन से हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। जैसा कि आप जानते हैं, अनुप्रास अलंकार और यमक अलंकार के बाद जो है श्लेष अलंकार होता है, और ये श्लेष अलंकार अपने आप में एक इम्पोर्टेंट अलंकार है। यद्यपि आप अलंकार में जो श्लेष अलंकार की बात करेंगे, इसका श्लेष का अर्थ होता है चिपकने से। चिपकने का सेंस जिस तरह से आप आ, गोद ले सरेस होता है, उसी उसी तरह से इस श्लेष अलंक श्लेष होता है। वो श्लेष जो है आ, एक चिपकना होता है, इसमें चिपकने का सेंस लिया जाता है और वही सेंस जो है इस अलंकार में देखने को आपको मिलेगा कि इसमें यह है कि जब जब एक शब्द एक ही बार आवे परंतु उसके अर्थ जो हैं अलग अलग हों, तो वहाँ पे श्लेष अलंकार। यानी कि अब इस इस परिभाषा से आपको समझ में आ रहा होगा कि एक ही शब्द है लेकिन इसके अर्थ जो है अलग अलग हो रहे हैं, यानी कि एक ही में कई अर्थ चिपके हुए हैं, तो चिपकना है। जब भी आपके श्लेष अलंकार से संबंधित कभी भी प्रश्न बनते हैं तो इसमें जो है आप इजीली ये देखिएगा कि एक शब्द के क्या कई अर्थ निकल रहे हैं। अगर हाँ तो आप निश्चित जानिए कि ये श्लेष अलंकार है। आइए हम लोग बोर्ड की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि अलंकार जो है, जो तीसरा श्लेष अलंकार है, ये क्या क्या लिए हुए हैं। तो सबसे पहले श्लेष का अर्थ मैं जैसा कि आपको बताया कि चिपकने से होता है, यानी श्लेष का अर्थ चिपकने से है। और इसकी परिभाषा देख लीजिए कि जहां एक शब्द एक ही बार आए परंतु उसके अर्थ अलग अलग हों, यहाँ पे अर्थ इसका अलग अलग हो रहा है और एक शब्द जो है ये एक ही बार आ रहा है। जब शब्द एक बार आए और अर्थ उसके अलग अलग हों तो निश्चित जानिए कि वो श्लेष अलंकार है। और इस श्लेष अलंकार को आप उसकी अगर एक उदाहरण देख लें तो आप एकदम पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे कि वाकई में ये श्लेष अलंकार है। और आप पूरी तरह से ये आप अपने मन मस्तिष्क में बैठा लेंगे कि श्लेष अलंकार को जानने का तरीका क्या है। तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि श्लेष अलंकार का एक जो है उदाहरण, वो ये एग्जाम्पल कि चरण धरत चिंता करत चितवत चहुओर, या चरण धरत चिंता करत फिर चितवत चहुओर, सुबरन को ढूंढत फिरत कभी व्यभिचारी चोर। यहाँ पे आप देखिए इस कविता में आपको, इस दोहे में आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा कि ये श्लेष अलंकार कैसे है। चरण धरत चिंता करत चितवत चहुओर, और सुबरन को खोजत फिरत कवि, व्यभिचारी, चोर, यानी तीन आ रहे हैं इसमें। सुबरन एक ही है, सुबरन जो है एक ही है, यानी कि ये एक ही शब्द है, परंतु इसके जो है तीन अर्थ निकल के आ रहे हैं, कवि, व्यभिचारी और चोर। यानी कि इसको देखा जाए कि सुबरन एक ऐसा शब्द है जिसमें यह बताने का कोशिश कर रहा है कि सुबरन से क्या-क्या होता है। सबसे पहले कि सुबरन से कवि, कवि होता है और कवि क्या ढूंढता है, कवि क्या ढूंढता है। कवि को हमेशा देखेंगे तो कवि जो है एक अच्छे शब्द को ढूंढता है। कवि क्या करता है कि अच्छे शब्द की तलाश में रहता है, तभी उसकी कविता जो है एक रंगत लाती है। तो कवि जो है एक अच्छा शब्द ढूंढता है। दूसरा देखिए, कब सुबरन का अर्थ होता है व्यभिचारी। व्यभिचारी का अर्थ होता है, आप जानते भली भांति, दुराचारी, अत्याचारी, बलात्कारी या व्यभिचार। जिनके व्यभिचार मतलब चर-, चरित्र जो है उन जिनके खराब हों, जिनकी चाल ढाल तौर तरीके गड़बड़ हो, यानी कि वो जो मस्तिष्क रूप से या मानसिक रूप से एक तरह से विकृत हों, उनकी बात की जा रही है। व्यभिचारी ऐसे हैं कि ये व्यभिचारी, इनका काम होता है, इनकी सोच होती है कि हर पल जिस तरह से कवि जो है हर पल अच्छे शब्द को तलाशता है, उसी तरह से व्यभिचारी अच्छी रंगत, रूप रंगत के चक्कर में पड़ा रहता है। यानी कि हमेशा उसका मस्तिष्क जो है, उसका मन हमेशा एक अच्छी रूप रंग की स्त्रियों को ढूंढता रहता है, लड़कियों को ढूंढता रहता है, कन्याओं को ढूंढता रहता है। ये है व्यभिचारी का काम। तो यानी कि व्यभिचारी का होता है अच्छा रूप रंग को ढूंढना या तलाशना। तीसरे में है, तीसरे का भी सुवर्ण का अर्थ यहाँ पे निकल रहा है स्वर्ण से, यानी कि ये स्वर्ण से, ये सुवर्ण का अर्थ सोने से, या आप तो समझ ही सकते हैं कि सोने का क्या सेंस है, स्वर्ण, स्वर्ण का क्या सेंस है, यानी कि सोना अपने आप में प्रमुख स्थान रखता है। और सोने की जो बात है वो ये कि अगर जौहरी है तो अच्छा सोना ही ढूंढेगा। तो ये रहा है आपका आ, आ, सुवर्ण का तीन चिपका हुआ जो श्लेष है वो तीन है, कवि, व्यभिचारी और चोर से। तो आप भली भांति जान गए होंगे कि श्लेष अलंकार का आ, मायने, अर्थ और इसके तौर तरीके क्या हैं। तो आप समझ गए इसको, श्लेष अलंकार को। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, चौथा अलंकार है ये vakrokti है, यानी vakrokti अलंकार। इसे देखते हैं इसकी, इसकी क्या परिभाषा है या इसे जानने का क्या तरीका है। इसका ये है कि जब भी कोई बात कही जाए, जब भी कोई बात कही जाए और बात किसी और अर्थ में कही गई हो और सुनने वाला उसे किसी और अर्थ में ले रहा हो, तो ये निश्चित जानिए कि ये vakrokti अलंकार होता है। यानी कि एक बात एक बात का एक आशय से कही गई हो, परंतु मतलब किसी आशय से बात को कही गई हो लेकिन सुनने वाला अपने अनुसार जब उसका उसको डिस्क्राइब करता, अनुसार अपने अनुसार वर्णन करता है, अपने अनुसार जो है उसकी व्याख्या करता है, तो वहाँ पे जो है ये vakrokti अलंकार हो जाता है। तो ये है आपका vakrokti अलंकार। इसकी एक एग्जाम्पल है, इसको एग्जाम्पल देख लीजिए। को तुम, को तुम है घनश्याम हम तो बरसों कित जाए। को तुम घनश्याम है तो को तो बरसों कित जाए, नहीं मनमोहन है प्रिय फिर क्यों फर पकड़त पाए। ये है इसका आ, vakrokti अलंकार का एक ये छोटा सा आ, दोहा। नेक्स्ट चलते हैं विप्सा पे। विप्सा जो है, ये विप्सा अलंकार को देखा जाए तो विप्सा अलंकार का बड़ी बड़ी अच्छी तरह से इसकी व्याख्या है कि जब अत्यंत आदर के साथ एक शब्द को एक शब्द की अनेक बार आवृत्ति हो तो वहाँ पे विप्सा होता है। जब बड़े अत्यंत आदर के साथ जब एक शब्द की अनेक बार जो है वो आवृत्ति हो या दोहराई जाए तो वहाँ पे जो है उसका क्या होता है, ये विप्सा अलंकार होता है। जैसे हाँ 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 हाँ, जब ऐसे हो हाँ हाँ, आदर के साथ जब हाँ हाँ आपकी बात को मानते हुए हाँ हाँ इन्हें रोकन को टोक न लगाओ तुम, हाँ हाँ इन्हें रोकन को टोक ना लगाओ तुम, तो ये है यहाँ पे विप्सा अलंकार। जब ऐसे आपको दोहे में सेंटेंस दिख जाए तो आप विप्सा पे टिक मारिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, ये है आपका ये अर्थालंकार। पहला था शब्दा और दूसरा है अर्था। शब्द का आप सेंस समझ जाते हैं कि शब्द जहाँ पे शब्दों का भेद हो, शब्दों से संबंधित हो, व्याख्या हो, तो वहाँ पे शब्दालंकार होता है। जहाँ अर्थों से उसकी व्याख्या जानी जाए तो वहाँ पे अर्थालंकार होता है। तो इसमें अर्थालंकार का देख लीजिए परिभाषा क्या होती है कि कविता में जब भाषा का प्रयोग इस प्रकार किया जाए कि उसके अर्थ में समृद्धि और चमत्कार उत्पन्न हो तो वहाँ पे अर्थालंकार। यानी कि आप समझ गए कि भाषा का प्रयोग जो है अर्थ के, अर्थ की बात की जा रही है। अर्था में अर्थ की बात की जाती है, शब्दा में शब्द की बात जाती है, की जाती है। ये बस मस्तिष्क में बैठा लीजिए, आपको सोचने की इससे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो इतनी बड़ी परिभाषा आपको न तो रटना है न सब ना तो समझना, बस इतना जानिए कि यहाँ पे अर्थ की बात की जाती है। तो ये है आपका अर्थालंकार। अर्थालंकार के भेद देख लेते हैं, प्रकार देख लेते हैं। अब इसके बाद जो है अर्थालंकार की जो है बड़ी इंपॉर्टेंट है। अर्थालंकार बहुत ज़बरदस्त रोल अदा करता है प्रतियोगी परीक्षाओं में। हर प्रतियोगी परीक्षाओं में अर्थालंकार से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, खासकर उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति और संदेह, भ्रांतिमान, इन सबों से बहुत सारे प्रश्न बनते हैं और ये इतने इजी होते हैं, आप थोड़ा सा ध्यान दिए तो आप विचलित नहीं होंगे, प्रश्न का आंसर आप बड़े आसानी से दे लेंगे। तो आइए इसको देख लेते हैं कि अर्थालंकार का के भेद क्या होते हैं, प्रकार। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, अन्योक्ति, संदेह, भ्रांतिमान, दीपक, विभावना, अप्रस्तुत प्रशंसा और विरोधाभास, ये जो हैं आपके न बड़े इम्पोर्टेंट हैं, जिसमें आप जो है अप्रस्तुत, अप्रस्तुत प्रशंसा हो गया, विरोधाभास भी बहुत कम और दीपक भी बहुत कम, लेकिन बाकी अन्योक्ति भी बहुत कम, लेकिन उसके बाद जो है अतिशयोक्ति देखिए, उपमा देखिए, रूपक देखिए, उत्प्रेक्षा देखिए, संदेह देखिए, भ्रांतिमान देखिए, विभावना देखिए, इसमें इससे प्रश्न बहुत बनते हैं। तो आप आपका नेक्स्ट वीडियो जो है आपका जाएगा उपमा अलंकार पे। उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति को चारों को एक साथ दूंगा और ये नेक्स्ट वीडियो अभी तुरंत इसके बाद देने वाला हूँ। आप लोग जो है एकदम एक्टिव रहिए और निश्चित जानिए कि अब आप लोगों की परीक्षा होने भी वाली है और इससे प्रश्न बनता है, निश्चित रूप से बनता है, तो उसे जो है आप बड़े आसानी से हल करने के लिए मुझसे जुड़े रहिए। और जिन दोस्तों ने, जिन फ्रेंडों ने अगर मेरा जो है वीडियो को देखा है उसको बहुत बहुत शुक्रिया तो दूंगा ही, परंतु मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब निश्चित रूप से कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि मेरा नोटिफिकेशन, मेरे वीडियो इस समय बहुत तेज़ी से जाएंगे, मेरे नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, जिससे कि आपको प्रॉब्लम ना हो और इसका लाभ उठावें। बहुत बहुत धन्यवाद।